हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। आज की इस क्लास में हम बात करेंगे मनोविज्ञान क्या है, जो हमारा टॉपिक चल रहा है, इसकी क्लास नंबर टू है आज की। ये क्लास आपके लिए रीट की तैयारी कर रहे हैं आप, उसके लिए भी, आरपीएससी सेकेंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए भी, C TET, UP TET, H TET, P TET, किसी भी राज्य की पात्रता परीक्षा के लिए, डीएसएसबी के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं, शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए, तो बहुत उपयोगी है। तो इससे पहले अगर आपने क्लास फर्स्ट नहीं देखी है तो उसको देख लें। आज की नंबर क्लास टू है हमारी। हम, हमारा टॉपिक है मनोविज्ञान क्या है, इसका अर्थ क्या है, इसकी परिभाषाएँ क्या है, इसके क्षेत्र क्या है और इसकी प्रकृति क्या है। तो पिछली क्लास में हमने मनोविज्ञान का अर्थ समझा था। आज की इस क्लास में हम सबसे पहले जानेंगे कि मनोविज्ञान के संबंध में प्रमुख वैज्ञानिकों के द्वारा, मनोवैज्ञानिकों के द्वारा दी गई परिभाषाएँ क्या है, फिर मनोविज्ञान की विशेषताएँ क्या हैं और मनोविज्ञान को क्या विज्ञान माना जाए या नहीं माना जाए, ये तमाम बातें इस वीडियो में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर मनोविज्ञान की परिभाषाएँ। यहाँ पर आज की इस क्लास में सबसे पहले हम पढ़ने जा रहे हैं मनोविज्ञान की परिभाषाएँ, जो कि अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों के द्वारा समय-समय पर दी गई हैं। सबसे पहले दोस्तों हम एक परिभाषा की बात कर रहे हैं। मैं क्वेश्चन बनाकर मान लो इसको लिख रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर वन। मैं परिभाषा लिखूंगा, आपको बताना है कि ये परिभाषा किसके द्वारा दी गई है। मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है। मान लो ये परिभाषा है मनोविज्ञान, मनोविज्ञान व्यवहार का, व्यवहार का निश्चित विज्ञान है, निश्चित विज्ञान है। यह परिभाषा किसने दी? यह परिभाषा किसने दी? ठीक है, एक तो आपको ये बताना है कि मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है। हमारा टॉपिक है परिभाषाएं, तो परिभाषाओं को मैं आपको क्वेश्चन बना के पूछ रहा हूँ, जिससे आपके पास कोई भी बुक हो, जो भी है मटेरियल है, उसको आप अपने पास रखें और फिर आप इनके उत्तर ढूंढते रहें। मैं भी बताऊंगा, लेकिन पहले आपको ढूंढना है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, यानी कि अगली परिभाषा क्या है। मनोविज्ञान वातावरण के संबंध में दूसरी परिभाषा है हमारी कि मनोविज्ञान वातावरण के संबंध में, वातावरण के संबंध में व्यक्ति की क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। व्यक्ति की क्रियाओं का, व्यक्ति की क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। वैज्ञानिक अध्ययन है। यह परिभाषा किसने दी? यह परिभाषा किसने दी? मनोविज्ञान की ये दूसरी परिभाषा है। आपको इस मनोवैज्ञानिक का नाम बताना है। मैं फिर कह रहा हूँ, आपके पास जो भी स्टडी, स्टडी मटेरियल है उसको निकाल लीजिए और आप ढूंढिए कि ये परिभाषाएँ किन व्यक्तियों के द्वारा, किन मनोवैज्ञानिकों के द्वारा दी गई हैं। पहली परिभाषा है कि मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है। ये परिभाषा किसने दी? दूसरा आपको ढूंढना है कि मनोविज्ञान वातावरण के संबंध में व्यक्ति की क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। ये परिभाषा किसने दी? फिर हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, फटाफट से ढूंढते रहें। मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। अनुभव का विज्ञान है। यह परिभाषा किसने दी? मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है, यह परिभाषा किसने दी? ये सारी परिभाषाएँ किसकी हैं? ये सारी परिभाषा मनोविज्ञान की हैं। और मनोविज्ञान के संबंध में ये परिभाषाएँ किसने दी, आपको खाली मनोवैज्ञानिक का नाम बताना है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पर पहुँचते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है। मनोविज्ञान, मनोविज्ञान मानव व्यवहार, मानव व्यवहार और मानव संबंधों का, मानव संबंधों का अध्ययन है।
ठीक है, ये परिभाषा किसने दी आपको बताना है। और एक पांचवा क्वेश्चन और लिख लेते हैं अपन, ये आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध, आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है, खोज से है। यह परिभाषा किसने दी? अभी और भी परिभाषाएँ हैं, लेकिन आप सबसे पहले इन परिभाषाओं का आप मनोवैज्ञानिक का नाम बताओ और ये परिभाषाएँ इसी क्लास में याद भी करनी है हमारे को। पहली परिभाषा है मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है। ये मनोविज्ञान की परिभाषा किसने दी थी? दोस्तों यहाँ पर मैं आपको अब आंसर बताने वाला हूँ कि मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है, ये परिभाषा किसने दी थी? ये परिभाषा दी थी वॉटसन ने, J B Watson, John Broadus Watson. ये परिभाषा देने वाले मनोवैज्ञानिक कौन थे? वॉटसन थे। मनोविज्ञान वातावरण के संबंध में व्यक्ति की क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। ये परिभाषा किसके द्वारा दी गई थी? ये परिभाषा दोस्तों वुडवर्थ के द्वारा दी गई थी। वुडवर्थ, वुडवर्थ ने ये परिभाषा दी थी कि मनोविज्ञान वातावरण के संबंध में व्यक्ति की क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। ये परिभाषा किसने दी थी? ये परिभाषा वुडवर्थ ने दी थी। मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। ये परिभाषा किसने दी थी? ये परिभाषा दी थी दोस्तों स्किनर ने। स्किनर, बी एफ स्किनर बोलते हैं इसको, बोरिस फ्रेडरिक स्किनर इनका पूरा नाम है। मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है, ये परिभाषा किसने दी थी? ये परिभाषा स्किनर ने दी थी। मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है, ये परिभाषा किसने दी थी? ये परिभाषा दी थी Crow and Crow, Crow and Crow ने। इन बंधुओं ने ये परिभाषा दी थी, क्रो एंड क्रो। मनोवैज्ञानिक, मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है, ये परिभाषा देने वाले कौन थे? Crow and Crow. आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है, ये परिभाषा किसने दी थी? ये परिभाषा दी थी दोस्तों मन ने। मन नाम के मनोवैज्ञानिक थे, इन्होंने ये परिभाषा दी थी। तो हमने इस पेज पे अभी हमने पांच परिभाषाएं सीखी हैं और ये परिभाषाएं आपको पता भी होनी चाहिए। आप परिभाषाएं याद करोगे कैसे? बहुत सारी परिभाषाएं हैं, कैसे याद की जा सकती हैं? तो आपको कुछ अपनी भाषा में आ, कुछ ट्रिक्स बनानी पड़ेंगी, कुछ कोड वर्ड बनाने पड़ेंगे जिसके माध्यम से आप इसको सीख सकते हैं। जैसे व्यवहार का निश्चित विज्ञान किसने दिया था? वॉटसन ने। और वॉटसन व्यवहारवादी थे, व्यवहार की बात कर रहे थे। व्यवहार का निश्चित विज्ञान वॉटसन ने कहा था। और वातावरण के संबंध में व्यक्ति की क्रियाएं, ये वुडवर्थ ने कहा था। और मानव व्यवहार और अनुभव, व्यवहार और अनुभव की बात किसने की थी? स्किनर ने की थी। और मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंध, मानव व्यवहार और अनुभव का विज्ञान तो स्किनर ने कहा था, मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन क्रो एंड क्रो ने कहा, और व्यवहार की वैज्ञानिक खोज ये मन ने कहा था। तो मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है, ये परिभाषा किसने दी थी? ये परिभाषा जे बी वॉटसन ने दी थी। और मनोविज्ञान वातावरण के संबंध में व्यक्ति की क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है, ये परिभाषा किसने दी थी? ये वुडवर्थ ने दी थी। मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है, ये परिभाषा किसने दी थी? ये स्किनर ने दी थी। मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है, ये परिभाषा क्रो एंड क्रो की। आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है, ये परिभाषा मन के द्वारा दी गई। चलिए कुछ और परिभाषाएं भी देख लेते हैं अपन। अब एक अगली परिभाषा मैं लिख रहा हूं, आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स आ गया, छठे नंबर की परिभाषा है ये। मनोविज्ञान की सबसे संतोषजनक, मनोविज्ञान मनोविज्ञान की सबसे संतोषजनक सबसे संतोषजनक परिभाषा, मनोविज्ञान की सबसे संतोषजनक परिभाषा मानव व्यवहार मानव व्यवहार के विज्ञान के रूप में, विज्ञान के रूप में की जा सकती है, की जा सकती है। मनोविज्ञान की सबसे संतोषजनक परिभाषा मानव व्यवहार के विज्ञान के रूप में की जा सकती है। ये परिभाषा किसने दी थी आपको बताना है। सोचते रहिए आप, और कोई बुक है तो उसको निकाल लीजिए, कोई नोट्स हैं तो उसको निकाल लीजिए और ढूंढिए क्या इसका आंसर होगा। मनोविज्ञान जीवित वस्तुओं के व्यवहार का विज्ञान है। मनोविज्ञान, अगली परिभाषा ये है, मनोविज्ञान जीवित वस्तुओं के जीवित वस्तुओं के व्यवहार का व्यवहार का विधायक विज्ञान है। विधायक विज्ञान है। अब ये परिभाषा किसने दी थी? दो परिभाषाएँ और आ चुकी हैं कि मनोविज्ञान की सबसे संतोषजनक परिभाषा मानव व्यवहार के विज्ञान के रूप में की जा सकती है और दूसरी परिभाषा है कि मनोविज्ञान जीवित वस्तुओं के व्यवहार का विधायक विज्ञान है। ये दोनों परिभाषाएँ किसने दी? आपने आंसर ढूंढा कि नहीं ढूंढा, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि ये परिभाषा जो है पिल्सबरी के द्वारा दी गई थी। ये परिभाषा पिल्सबरी के द्वारा दी गई थी और ये वाली परिभाषा जो है विलियम मैकडूगल के द्वारा दी गई थी। किसके द्वारा? विलियम मैकडूगल। विलियम मैकडूगल ने दी थी। और विलियम मैकडूगल कौन है दोस्तों? विलियम मैकडूगल ने मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत दिया था। किसका सिद्धांत दिया था? मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत। मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत इन्होंने ही दिया था और व्यवहार शब्द का प्रयोग भी सर्वप्रथम इन्होंने ही किया था। व्यवहार शब्द का सर्वप्रथम सर्वप्रथम प्रयोग भी इन्होंने ही किया था। और इन्होंने 1908 में, इन्हीं मैकडूगल ने एक चीज़ और याद रख लो, 1908 में एक पुस्तक लिखी थी सामाजिक मनोविज्ञान का परिचय। पुस्तक कौन सी लिखी थी? सामाजिक मनोविज्ञान का परिचय। सामाजिक मनोविज्ञान का परिचय, ये इस पुस्तक का नाम था। ठीक है, इसी पुस्तक में जो 1908 में इन्होंने लिखी थी सामाजिक मनोविज्ञान का परिचय, इसी में इन्होंने व्यवहार शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था। लेकिन व्यवहारवादी विचारधारा का जनक किसे माना जाता है? व्यवहारवादी विचारधारा का जनक, व्यवहारवादी विचारधारा का जनक, व्यवहारवादी विचारधारा का जनक किसको माना जाता है? जे बी वॉटसन को। जे बी वॉटसन को व्यवहारवादी विचारधारा का जनक माना जाता है क्योंकि इन्होंने विलियम मैकडूगल के कार्य को आगे बढ़ाने का काम किया था। तो आज की इस क्लास में हमने पढ़े हैं मनोविज्ञान की प्रमुख परिभाषाएं। इसके अगले क्लास में हम मनोविज्ञान की विशेषताएं पढ़ेंगे, मनोविज्ञान के क्षेत्र पढ़ेंगे, मनोविज्ञान की प्रकृति पढ़ेंगे और अंत में मनोविज्ञान से संबंधित कौन-कौन से आरपीएससी में या रीट में या सीटेट में या किसी और परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न, प्रश्न मनोविज्ञान से पूछे गए हैं, उन प्रश्नों को लेकर आपके सामने प्रस्तुत होंगे। तो क्लास को एंजॉय कीजिए और दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए। जितने ज़्यादा लाइक कमेंट आएंगे उतना हम में भी एनर्जी आती है वीडियो को बनाने के लिए। तो एंजॉय कीजिए, अगली क्लास में फिर मिलते हैं। नमस्कार।